इस वीडियो में आज हम सेक्शन एक्सरसाइज 3.3 सॉल्व करेंगे, जो कि हमारे चैप्टर नंबर 3 की तीसरी एक्सरसाइज है। और इससे पहले हम एक प्रोजेक्ट कंप्लीट कर चुके थे इसी एक्सरसाइज का। आज हमने करना है अगला प्रोजेक्ट। उसके लिए हम यहाँ पे एक एक्सरसाइज फाइल ओपन कर लेंगे जिसका नाम है Word Expert 3-3 डॉक्यूमेंट। इस फाइल को ओपन करने के लिए हम चलते हैं अपने एक्सरसाइज फोल्डर पे। ये हमारे पास एक्सरसाइज फोल्डर है और यहाँ पे चैप्टर 3 पे हम आएंगे। जिस फाइल का हमें कहा गया है वो है Word Expert 3-3B। इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो ये ओपन हो जाएगी। अब जैसे ही ये फाइल ओपन होती है, इस फाइल के ओपन होते ही आप देख सकते हैं कि इसके अंदर एक लेटर लिखा गया है और इस लेटर में यहाँ पे मुख्तलिफ फील्ड्स इंसर्ट की गई हैं जहाँ पे हम अपनी मर्ज़ी के लोगों को ये मेल सेंड कर सकते हैं और इन फील्ड्स के अंदर डाटा चेंज करके हम नई ईमेल्स तैयार कर सकते हैं। तो टास्क वन हमारा क्या है कि choose the option to use an existing list as the recipient list, select the Word Expert 3-3 work. अब ये इसको भेजने के लिए, ये जो हमने मेल सेंड करनी है, ये जो लेटर हमने भेजना है, उसके लिए हम क्लिक करेंगे मेलिंग्स के इस सेक्शन में और यहाँ से हम क्लिक करेंगे सेलेक्ट रेसिपिएंट। अब हमने एक एग्जिस्टिंग लिस्ट जो है, जो कि पहले से तैयार की गई है, उसको हमने सेलेक्ट करना है। तो यूज़ एन एग्जिस्टिंग लिस्ट के ऊपर मैं क्लिक करूँगा और फिर जो हमारे एक्सरसाइज फोल्डर है वहाँ पे ये फाइल मौजूद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपके पास Word Expert 3-3 ये हमारी रेसिपिएंट लिस्ट है। इसको मैं सेलेक्ट करूँगा, ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये तमाम एम्प्लॉयज़ की एक शीट मौजूद है जिसके अंदर तमाम एम्प्लॉयज़ का डाटा मौजूद है। ओके पे क्लिक करेंगे तो ये हमारी रेसिपिएंट लिस्ट इंसर्ट हो चुकी है। तो ये था हमारा टास्क नंबर वन। टास्क टू में हमने क्या करना है कि use the match fields command to match the organization field to the company field, set the courtesy title field to unmatch. अब हमने यहाँ पे कुछ फील्ड्स के हवाले से कुछ सेटिंग्स करनी है। तो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए जो हमारी रेसिपिएंट लिस्ट है, एक वर्कबुक है, अगर मैं इसको ओपन कर लूँ तो मुझे यहाँ पे डिफरेंट जो रेसिपिएंट है उनकी डिटेल यहाँ पे आ जाएंगी। ID, organization, last name, first name, email address, position, ये तमाम हमारे पास फील्ड्स मौजूद हैं यहाँ पे। तो इस चीज़ को अगर हम सामने रखें और यहाँ पे आपका जो ये वाला ग्रुप आ रहा है राइट एंड इंसर्ट फील्ड, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है मैच फील्ड्स का। इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ तब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने फील्ड्स को मैच करना है।
तो फील्ड्स के अंदर ये हमारी कुछ रिक्वायर्ड फील्ड्स हैं और ये हमारी रेसिपिएंट लिस्ट जो है ये उसकी कुछ फील्ड्स दी हुई हैं। जैसे कि अगर हम अपनी रेसिपिएंट लिस्ट को देखें तो उसके अंदर आईडी एक फील्ड है, ऑर्गेनाइजेशन एक फील्ड है, last name, first name, email address, ये तमाम फील्ड्स हैं। तो एक तरफ आपको रेसिपिएंट लिस्ट की फील्ड्स नज़र आ रही हैं और जो दूसरी तरफ है यहाँ पे आपको जो रिक्वायर्ड फील्ड्स हैं वो आपको नज़र आ रही हैं। अब जैसे यहाँ पे कंपनी की एक रिक्वायर्ड फील्ड है लेकिन वो यहाँ पे हमारी रेसिपिएंट लिस्ट में मैच नहीं हो पा रही। कहीं कहीं पे इसे मैच मिल गया है, जैसे फर्स्ट नेम की जो रिक्वायर्ड फील्ड थी वो हमें रेसिपिएंट लिस्ट में मिल चुका है फर्स्ट नेम जो कि उसने गेट कर लिया, लेकिन कहीं कहीं पे वो नहीं गेट कर पाया, वहाँ पे लिखा आ रहा है not match. अब जैसे यहाँ पे कंपनी लिखा हुआ है तो कंपनी हमारे इस पूरी रेसिपिएंट लिस्ट में कहीं मौजूद नहीं है, बल्कि कंपनी की जगह जो चीज़ मौजूद है उसका नाम है ऑर्गेनाइजेशन। तो हम कंपनी को मैच कर देंगे ऑर्गेनाइजेशन से। यही चीज़ हमें कहा गया है टास्क नंबर टू में। Set the courtesy field to unmatch. अब आप देखें कि यहाँ पे जो कॉर्टेसी टाइटल नज़र आ रहा है इसको अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसको मैं लिख देता हूँ not matched, यानी ये हमारे जो डाटा है उससे मैच नहीं कर पा रहा। तो ये दो टास्क थे जो कि हमने कंप्लीट कर लिए हैं। आइए चलते हैं टास्क नंबर थ्री के थ्री पे। Edit the recipient list by changing the entry for Jan Kotas to Joseph Goldberg. ये एक शख्स है, इसको हमने इसका नाम चेंज करना है और रेसिपिएंट लिस्ट को एडिट करना है। अच्छा, इसको हम ओके पे ऊपर क्लिक कर देते हैं और अब ये हमसे कंफर्मेशन कह रहा है कि आपने जो मैच किया है कि आप उसको कंफर्म करते हैं। हम यस के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब जो रेसिपिएंट लिस्ट है उसको एडिट करने के लिए यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा एडिट रेसिपिएंट लिस्ट के ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि different last name first name मौजूद हैं। अब हमें ये कहा गया है इसका हमने यहाँ पे नाम चेंज करना है, तो इसको अगर मैं यहाँ पे करता हूँ और तो हम यहाँ पे इसको रिमूव कर देते हैं, यानी इस शख्स को डाटा सेंड नहीं होगा। और उसकी जगह यहाँ पे एक शख्स है जोसेफ गोल्डबर्ग, बल्कि हम इसको यहाँ पे बेशक सेलेक्ट कर लेते हैं और जो हमारे पास जो मेन फील्ड है एक्सपर्ट की, यहाँ पे जाके अगर मैं इसके अंदर कुछ चेंज लेके आऊँ, जैसे कि यहाँ पे जो लास्ट नेम और फर्स्ट नेम लिखा है इसकी जगह अगर हम आ, ये इंसर्ट कर दें और ये हमने उसको एडिट कर दिया, यहाँ पे एक न्यू जो वर्ड एंट्री है वो हमने यहाँ पे कर दी है और इसको अब मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ।
और इसको सेव करने के लिए हम चलते हैं अपने डेस्कटॉप पे। इसको अब हमने यहाँ पे सेव कर लिया और यहाँ से हम इसको क्लोज कर देते हैं। तो वापस चलते हैं यहाँ पे एडिट लिस्ट पे। अब देखें यहाँ पे हमारे पास वही पुरानी लिस्ट जो है वही यहाँ पे आ रही है। तो अगर मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ यूज़ एन एग्जिस्टिंग लिस्ट पे, और डेस्कटॉप पे अभी हमने एक फ़ाइल सेव की थी, अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो अब अगर आप रेसिपिएंट लिस्ट पे आते हैं, अब आप देखें कि अब उस शख्स की जगह ये नाम आ रहा है। यानी हमने यहाँ पे अपने जो फील्ड थी उसके अंदर हमने एक न्यू एंट्री इंसर्ट करके पुरानी एंट्री को रिमूव करके अब हमने यहाँ पे एक न्यू एंट्री इंसर्ट की है। ओके के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये हो गया हमारा task number three. Task number four में क्या करना है, insert a greeting block and insert the first name field after the opening salutation. अब आप देखें कि ये हमारा ओपनिंग सैल्यूटेशन है। यहाँ पे हमने क्या करना है कि पहले हम यहाँ पे एक फील्ड इंसर्ट करेंगे फर्स्ट नेम की, और उसके बाद ही हम यहाँ पे एक ग्रीटिंग लाइन इंसर्ट करेंगे। ग्रीटिंग लाइन फॉर्मेट क्या होगा, डियर फर्स्ट नेम या डियर सर और मैडम। ये डिफरेंट आपको यहाँ पे प्रीव्यू आ रहे हैं। ओके के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको ग्रीटिंग लाइन शो होगी। उसके बाद टास्क नंबर फाइव में क्या करना है, insert the sales goal field in the highlighted area of the document, delete the highlighted text. तो यहाँ पे जो हमारे पास हाईलाइटेड एरिया है इसको ज़रा मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे हम इंसर्ट करने जा रहे हैं आ, जो हमें कहा गया है वो है सेल्स गोल। ये था हमारा task number five. Create an if then else merge rule for sales goal field that insert the text way to go for the records in which sale goal is greater than 80,000. For the record, see the text keep trying. अब यहाँ पे हमने एक if then else rule apply करना है इस जगह पे, तो इसको मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। उसके लिए हम आएंगे यहाँ पे मेलिंग्स पे और फिर यहाँ पे if then else का ऑप्शन है और यहाँ पे हम जो जिस फील्ड के ऊपर हम अप्लाई करने जा रहे हैं if then else वो है सेल्स गोल, और इसके अंदर जो कंडीशन हम अप्लाई करने जा रहे हैं वो हम अप्लाई करने जा रहे हैं ग्रेटर देन, और यहाँ पे वैल्यू हम रख रहे हैं एटी थाउजेंड, यानी अगर तो सेल्स गोल की वैल्यू एटी थाउजेंड से ज़्यादा हुई तब यहाँ पे क्या इंसर्ट करना है आपने, वे टू गो, यहाँ पे हम लिखेंगे वे टू गो। और अगर फील्ड सेल्स गोल एटी थाउजेंड से कम है तब हमने यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखना है कीप ट्राइंग।
ओके के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो अब आप देखें कि यहाँ पे हमारा आ रहा है कि अगर सेल्स गोल कम होगा तो कीप ट्राइंग होगा। तो ये देखें जो हमारे पास पहला रेसिपिएंट है उसके लिए आ रहा है वे टू गो, उसके बाद जो आगे के रेसिपिएंट है वहाँ पे आ रहा है कीप ट्राइंग। वो इसलिए आ रहा है क्योंकि जो तीसरा रेसिपिएंट है उसकी सेल गोल जो है वो अट्ठा एटी थाउजेंड से कम है। प्रीव्यू द रिकॉर्ड्स, अब आपने क्या करना है कि अपने इन रिकॉर्ड्स को प्रीव्यू करना है जिनको आप अभी मेल सेंड करने जा रहे हैं। फाइनल हम क्लिक करेंगे फिनिश एंड मर्ज पे और सेंड ईमेल मैसेज पे ईमेल मैसेजेस सेंड हो जाएंगे। प्रिंट डॉक्यूमेंट्स पे ये तमाम प्रिंट हो जाएंगे। एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पे करेंगे तो जितने भी डॉक्यूमेंट जिनको हमने भेजना है वो आपको यहाँ पे शो हो रहा है। अब आप देखें यहाँ पे आ रहा है, अ, डियर नैन्सी, और वापस अगर मैं मेलिंग्स पे आता हूँ तो अब आप यहाँ पे इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं। जैसे कि आप देखें कि यहाँ पे ये वाला जो, अ, सेल्स एजेंट है इसका सेल्स वैल्यू आ रही है एक लाख, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है वे टू गो। उसके बाद अगर आप नीचे आते हैं जो दूसरे लेटर्स हैं यहाँ पे, जहाँ जहाँ पे नाइन्टी थाउजेंड की वैल्यू है, एटी थाउजेंड से ज़्यादा है, वहाँ पे वे टू गो लिखा हुआ आ रहा है। और जहाँ पे कम है, जैसे यहाँ पे सिक्सटी फाइव थाउजेंड है, वहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कीप ट्राइंग। तो ये था हमारा टास्क नंबर सेवन। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमने, अ, एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री के हवाले से जो हमारा प्रोजेक्ट नंबर टू था उसको हमने कंप्लीट कर लिया है।